नमस्कार, Dainik Shiv Times में आप सबका स्वागत है। मैं रश्मि शर्मा, कैमरामैन शुभम भगत के साथ। सबसे पहले कहेंगे गुड मॉर्निंग, आदाब, सत श्री अकाल, नमस्कार। जितनी भी जनता हमें देख रही है, हम ये चाहेंगे आज जो मुद्दा लेकर आए हैं, बड़ा ही एक इम्पोर्टेंट यानी महत्वपूर्ण मुद्दा लेकर अपनी जनता के समक्ष आए हैं। देशवासियों की बात करें तो हर देशवासी के मन में देशभक्ति का सच्चा जज्बा है और हम गर्व करते हैं कि हम हिंदुस्तानी हैं, हम हिंदुस्तान देश के वासी हैं, जम्मू कश्मीर की जनता हैं हम। और कहीं ना कहीं बात करें ऐसे अनासर भी हैं जो इस देश की गरिमा को कहीं ना कहीं ठेस पहुंचाने की कोशिश करते हैं, या यूं कहें कि भाईचारे को तोड़ने के अलग-अलग प्रयास लगातार करते आए हैं। और साथ ही साथ हम ये कहेंगे कि जिस तरह से सैयद अली शाह गिलानी की मृत्यु पर जिस तरह से समर्थन करना, या यूं कहें वो चेहरे सामने उभर कर आए जब कहीं ना कहीं सामने तो नहीं, पीठ पीछे एक बैक पावर के तौर पर उनको समर्थन करते थे। इन्हीं सब विषयों में हम बात करने आज हमारे साथ जुड़ चुकी है Rajni Sethi. और कैप्शन आपने पढ़ ली, पढ़ ही लिया होगा कि Mehbooba Mufti को जो support करना Geelani परिवार को, और साथ ही साथ गिलानी की जो अंतिम संस्कार था यानी लास्ट रिचुअल्स थे, उस पर गिलानी के शरीर पर पाकिस्तानी झंडे का रखना और साथ ही साथ नारे लगाना पाकिस्तान के, क्या दर्शाता है, इन्हीं सब विषयों में बात करेंगे। रजनी, सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद रश्मि जी।
रजनी जी, किस तरह का माहौल या किस तरह की मानसिकता रखती हैं Mehbooba Mufti, क्योंकि लगातार सवालों के कटघरे में कहीं ना कहीं शक के घेरे में रहती हैं। और अब गिलानी की मृत्यु से, जो कि हमेशा एक बड़ा चेहरा रहा है सेपरेटिस्ट अलगाववाद का, जिन्होंने हमेशा support किया, और कहीं ना कहीं जब इनकी मृत्यु हुई वहीं पर दूसरी तरफ पाकिस्तान का झंडा जो आधा नीचे हो गया, और यहाँ पर आखिरी रिचुअल्स के दौरान क्या ये सही था कि उनके जो शरीर था उस पर पाकिस्तान का झंडा, ये सारी बातें क्या दर्शाती हैं?
ये कहीं ना कहीं बताती है कि किस तरीके से जो कश्मीर के कुछ नेता कश्मीर के माहौल को ख़राब करने के लिए कितनी गंदी राजनीति कर सकते हैं।
हम्म। जी।
मुख्यमंत्री रही हैं और मुख्यमंत्री रहते हुए किस तरीके से उनका support कर रही हैं कि लास्ट जो रिचुअल्स होते हैं उसमें अपनी मर्जी कर सकता है इंसान।
जी। हम्म। हम्म।
मुझे नहीं लगता कि एक देश का नागरिक किसी और देश का झंडा अपने ऊपर लगाने का कोई ये अंतिम इच्छा कोई रख सकता है।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
ये वही रख सकता है जो देशद्रोही होगा, ये वही रख सकता है जिसको देश से प्यार नहीं होगा।
हम्म। हम्म।
और अगर उन्होंने तो ये किया, मुझे लगता है कि सीएम होते हुए उनको इसका विरोध करना चाहिए था।
बिल्कुल।
उनको कहना चाहिए था कि आप हमारे भारत के नागरिक हैं, तो आप पाकिस्तान का झंडा लेके आपका समर्थन कैसे कर सकती हूँ मैं।
बिल्कुल। हम्म।
तो कहीं ना कहीं ये दिखता है कि महबूबा की मानसिकता जो है लगातार पिछले काफ़ी सालों से अलगाववादियों के साथ, पाकिस्तान के support में ये देखने को मिल रही है।
हम्म। पर अभी रजनी जी कहना कि उन्होंने ये भी कहा कि गिलानी जी के साथ कहीं ना कहीं उनकी मानसिकता नहीं मिलती, सोच विचार नहीं, विचारधाराएं नहीं मिलती, पर फिर भी वो इज्जत करती हैं। चलिए इज्जत तक तो सही है, पर जो अभी, अ, लास्ट जो रिचुअल्स हुए और कहीं ना कहीं जो वीडियोस वायरल हुए पाकिस्तान और, अ, साथ ही साथ गिलानी परिवार के ऊपर FIR भी लगी है, तो कहीं ना कहीं Mehbooba Mufti ने उसको, उसका भी, अ, कहेंगे कि कंडेम किया उस चीज़ को कि नहीं होना चाहिए, लास्ट रिचुअल्स का हर एक को अधिकार है अपने ढंग से, वो बात सही है, हर एक का धर्म के हिसाब से उसी तरह से लास्ट जो राइट्स रिचुअल्स होने चाहिए। पर ये कहाँ तक सही है कि अपने देश के होते हुए दूसरे देश का झंडा, जो देश हमेशा हमारे देश को नुकसान पहुँचाने की कोशिश करता है, हमेशा हमारे जो सिपाही हैं, हमारी जो सेना है, उनको नुकसान पहुँचाने की कोशिश करता है और आप उसी को समर्थन कर रही हैं।
मैं वही बता रही हूँ कि Mehbooba Mufti की मानसिकता दर्शाती है कहीं ना कहीं वही कश्मीर में हालात खराब करने की पूरी कोशिश कर रही हैं। एक्चुअली उनकी अपनी राजनीतिक कुर्सी छिन चुकी है।
हम्म, बिल्कुल।
वो सोचती हैं कि कश्मीर के जो लोग हैं वो बेवकूफ़ हैं, हर बार उनको वोट बैंक पॉलिटिक्स के तहत उनको यूज़ करती रही हैं।
जी जी।
तो अब उनके पास जम्मू में तो कोई ऑप्शन है नहीं, क्योंकि जम्मू वाले उनको कभी एक्सेप्ट करेंगे नहीं, क्योंकि जम्मू के लोग पहचान चुके हैं उनकी मानसिकता को।
हम्म।
जब वो सीएम रही हैं तब भी उन्होंने जम्मू के लिए कुछ नहीं किया।
बिल्कुल। जी।
अब कश्मीर में उनके पास यही प्रोपागंडा एक यूज़ करने को है कि पाकिस्तान का राग अलापो, अलगाववादियों को यूज़ करो, 370 को वापस लाने की बात करो ताकि उनको वोट मिले।
जी। जी। हम्म।
अगर वो कह रही हैं कि वो गिलानी के सोच को नहीं मानती, तो वो किस सोच को मानती हैं?
हम्म हम्म, बिल्कुल।
सिर्फ ये क्लियर करें, वो पाकिस्तानी सोच को मानती हैं क्या?
बिल्कुल।
वो अलगाववादी सोच को, वो क्यों नहीं युवाओं को एक आग्रह करती कि आप अपने रास्ते पे चलिए? वो युवाओं से क्यों नहीं बात करती कि हम भारत के रहने वाले हैं, हम भारत का खाते हैं और भारत के ही गुण गाएंगे?
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
तो अगर ऐसा वो शुरुआत करती हैं तो मैं खुद यहाँ पर आपसे इंटरव्यू में उनकी तारीफ भी करूंगी कि उन्होंने महिला होते हुए वहाँ के युवाओं को सही रास्ता दिखाया।
जी। और भी नेता हैं रजनी जी, पर Mehbooba Mufti ही क्यों हमेशा सुर्खियों में रहती हैं? कहीं ना कहीं ये दिखता था कि जब वो सीएम थी हमेशा कश्मीर की बात करती थी, जम्मू को हमेशा उन्होंने नकारा है। पर आज बात करें हमारे देश के खिलाफ ही बात कर रही हैं, इस तरह की बातें करना, ऐसे लोगों के साथ किस तरह का व्यवहार होना चाहिए? और एक और चीज़ बताना चाहेंगे, आपने कुछ दिन पहले एक वीडियो डाला है, दो दिन पहले, और वीडियो भी इसी रिगार्डिंग डाला है क्योंकि हर एक देशवासी ये चाहेगा कि उसके देश के लिए अगर कोई भी देश हित की बात करेगा उसके साथ, अगर देश के खिलाफ बात करेगा तो वो सहन नहीं की जाएगी। आपने वीडियो डाला, पर उस वीडियो में काफ़ी सारे वल्गर कमेंट्स, बड़े एब्यूजिव लैंग्वेज आपके लिए यूज़ की गई है, क्या कहेंगे इसके लिए?
बिल्कुल, मैंने वीडियो डाला, भाजपा के प्रवक्ता के नाते मैंने एक वीडियो डाला, क्योंकि मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकती कि पाकिस्तान का झंडा हमारे देश के नागरिक को लपेटा जाए।
हम्म, बिल्कुल।
अगर वो पाकिस्तान के थे तो पाकिस्तान भेज देना चाहिए था। उनका अंतिम संस्कार, उनके लास्ट रिचुअल्स उनको पाकिस्तान में करना है।
बिल्कुल, उनके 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 वही वही करते, बिल्कुल। मैं हम हम भी हम भी यही कह रहे हैं रजनी जी, अगर Mehbooba जी को इतनी हमदर्दी थी कि उनको लगता था अगर अ, अ, इनके आखिरी रसूमात में ये कुछ होना है तो उनको उन्हीं के हिसाब वहीं पे बिल्कुल वहां भेजो, बिल्कुल बिल्कुल, जो मर्द नारे लगाए पाकिस्तान जिंदाबाद, बिल्कुल।
बिल्कुल बिल्कुल पा, पाकिस्तान खुलवा देते, वहां भेज देते उनको, कहते कि भाई ठीक है उनके परिवार वाले वहां जाइए, वहां झंडा लपेटें, जो मर्जी लपेटें, जो मर्जी करें, मगर हमारे देश में रह के हमारे देश का खा के और हमारे ही देश के खिलाफ बोलेंगे तो मुझे लगता है कि मैं एक अगर हिंदुस्तानी, सच्ची हिंदुस्तानी हूँ तो मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकती थी।
हम्म, बिल्कुल जी।
मैंने बिल्कुल वीडियो डाला और उसमें वल्गर कमेंट्स कश्मीर के युवाओं ने डाले हैं। मुझे लगता है उनकी मानसिकता दर्शाती है कहीं ना कहीं डालना चाहिए उनको ऐसे कमेंट्स पता लगता है कि क्या परवरिश है उनकी।
पर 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 नारी का सम्मान तो हर धर्म में दिखा बताया गया है।
मुझे नहीं लगता कि ऐसे बच्चे अपनी माताओं का सम्मान करते होंगे, ना ही वो अपने घर में अपनी बहनों का सम्मान करते होंगे। ये दर्शाता है कमेंट्स के ज़रिए कि भाई कैसी मानसिकता है उनकी।
बिल्कुल जी। बिल्कुल।
तो एक तरफ़ वो बताते हैं कि हमारे इस्लाम में जी महिलाओं को जी बड़ी इज़्ज़त दी जाती है।
बिल्कुल।
क्या इज़्ज़त दे रहे हैं आप महिलाओं को?
बिल्कुल।
कहाँ है Mehbooba Mufti जी? वो भी एक महिला है, उनको ये दिख नहीं रहा कि महिलाओं का क्या सम्मान हो रहा है।
जी। बिल्कुल।
तो चाहे मैं भाजपा की प्रवक्ता ना हूँ, एक आम महिला भी हूँ, तो आम महिला के नाते भी उन्होंने महिला का क्या सम्मान रखा है।
बिल्कुल।
ठीक है, मैं रिएक्ट नहीं कर रही हूँ उस कमेंट्स में क्योंकि मैं ज़रूरत नहीं समझती ऐसे घटिया लोगों को रिस्पॉन्स करना।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
सिर्फ़ उन लोगों को बताना चाहती हूँ कि क्या उनकी मानसिकता है और किस लेवल तक वो जा सकते हैं।
जी। बिल्कुल। रजनी, कुछ दिन पहले हमने एक और वीडियो देखा था, हम हमने जनता के समक्ष ये चीज़ें लानी भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एक तरफ़ बात करते हो महिलाओं के मान सम्मान की, दूसरी तरफ़ आप खुद ही महिलाओं की इज़्ज़त नहीं करते हो।
बिल्कुल सच्चाई।
हमारी एक जो रिपोर्टर हैं, जर्नलिस्ट, उन्होंने वकार भट्टी जी जो हमेशा बयानबाजी देते रहते हैं, वो भी बड़े चर्चाओं में रहते हैं, उनका इंटरव्यू किया और वही इंटरव्यू उठा के, क्लिपिंग उठा के वकार जी ने अपने आईडी पर डाल दी। रजनी जी, आप मानते नहीं, उस आईडी पे हमने देखा इतनी वाहियात किस्म के उस महिला पत्रकार को गालियाँ दी गई, इतनी वाहियात, शायद लगता है कि ऐसी गालियाँ कोई भी अ, कहते हैं ना इलिटरेट, कोई पढ़ अनपढ़ लोग भी होंगे वो भी ऐसी गालियाँ नहीं देते होंगे। ये कश्मीर के लोग, यानी जो वहाँ पर जिस तरह से नाम आ रहे थे, हम पर्टिकुलरली कश्मीर कश्मीरियत को नहीं कुछ कह रहे, पर हाँ जो लोग वहाँ कर रहे थे सबने उस उस महिला पत्रकार को गालियाँ दी। ऐसी चीज़ों पर क्या लगाम लगाना ज़रूरी नहीं है कि या ये कहें कि अपनी माँ बहनों को भी घर में वो इसी तरह से एड्रेस करते होंगे, उनकी नज़र में उनकी भी वही इज्जत होगी, क्योंकि लोग भूल जाते हैं, अंधे अपने अलगाववाद के उस नशे में इतना चूर हो जाते हैं या कहीं ना कहीं देश विद्रोह की बातों में इतना इस तरह से चूर हो जाते हैं कि महिलाओं का सम्मान ही भूल जाते हैं। ये कहाँ तक सही है और कहाँ तक गलत है?
बिल्कुल गलत है। और आ, मुझे लगता है कि इसमें कहीं ना कहीं हमारे जम्मू के लोगों की भी कमी है।
हम्म।
देखिए, अगर वो गाली निकालते हैं तो हम चुप रहते हैं, हमारे जम्मू के लोग रिस्पॉन्स नहीं करते, वो कहीं ना कहीं इस चीज़ का फ़ायदा उठाते हैं।
हम्म।
एक गाली के साथ दूसरी गाली उनकी जुड़ जाती है।
बिल्कुल। जी।
एक चीज़ देखिए, एक महिला अगर अपनी प्रोफ़ाइल पिक डालती है, प्रोफ़ाइल पिक के साथ हमारे जम्मू के लोग उस पिक में डैशिंग, अमेजिंग, ब्यूटीफुल ऐसे कमेंट्स करेंगे, तो मगर जब वही महिला सच्चाई के लिए बात करती है तो तब उनके कमेंट्स कहाँ जाते हैं?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। उस उस पर गालियाँ, उसको अब्यूजिव लैंग्वेज, उसके करेक्टर पर उंगलियाँ उठाई जाती तो ये लोग सिर्फ तमाशा देखते रहते हैं।
बिल्कुल। तो मुझे मुझे लगता है कि हम जम्मू के लोग क्या बताना चाहते हैं, क्या हम कमज़ोर हैं?
यही यही तो कमी है। बिल्कुल।
जम्मू के लोगों को भी अपनी जगह स्टैंड रखना पड़ेगा। सिर्फ़ उनके प्रोफ़ाइल पिक्स पे कमेंट्स करके वो साबित नहीं होते कि वो जम्मू के लोग हैं।
बिल्कुल। अगर वो लोग अलगाववाद को सपोर्ट करते हैं तो अपने आप सही लोगों जो देशभक्ति के लिए खड़े होते हैं उनको सपोर्ट क्यों नहीं करते हैं? सवाल तो ये खड़ा होता है।
कर, बिल्कुल सा, सामने खड़ा रहना चाहिए ना उनको। अगर कोई देशभक्ति की बात कर रहा है, अगर कोई महिला वीडियो डाल रही है और इतनी हिम्मत कर रही है, आप पुरुषों में हिम्मत नहीं है, एक महिला हिम्मत कर रही है उस वीडियो को डालने की, तो पुरुषों का सपोर्ट कहाँ दिख रहा है?
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
पुरुष देख रहे हैं वीडियो, गुड मॉर्निंग करेंगे मैसेंजर पे, मैसेंजर पे कहेंगे आपने वीडियो बहुत अच्छी डाली है, मगर ओपनली कमेंट नहीं करते क्योंकि वो कहीं ना कहीं नज़रों में ना आ जाए, टारगेट ना बन जाए।
हम्म। जी। रजनी जी पर ये चीज़ कहें यही कहीं ना कहीं चीज़ है जो जम्मू को हमेशा पीछे पिछाड़ती है।
बाद में दोष दे, बाद में दोष देते हैं सरकार को कि सरकार हमारा सपोर्ट नहीं करती।
मानते हैं इस चीज़ को? बिल्कुल।
आप खुद कहाँ स्टैंड करते हैं?
हम्म। बिल्कुल।
मुझे एक बात बताइए, जब आप खुद स्टैंड करेंगे तभी तो आपके साथ सरकार भी चलेगी। आज कश्मीर के साथ क्यों सरकार सपोर्ट करती है?
बिल्कुल।
क्योंकि कश्मीरियों की एक चीज़ मैंने, एकता है, हम लोगों में एकता नहीं होने के कारण ये सारा नुकसान हम जम्मू वाले भोग रहे हैं।
एकता। हम्म बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
मैं शायद आप लोगों के सामने ये सच बता रही हूँ, मेरे कड़वा सच है, शायद जम्मू के लोग एक्सेप्ट करें या ना करें, मगर मुझे ये बोलना ज़रूरी है कि अभी भी अभी भी संभलिए, कश्मीर के हालात जम्मू में ना हो, उसको रिपीट ना करें।
पर कड़वा सच है ये कड़वा सच है। हम्म। कि डर आज भी आज भी प्रेशर में ये लोग हैं। हम्म। हम्म। हम्म।
अभी भी सुधरने का समय है, अगर हम लोग एकता दिखाएं, आपस में भाईचारा बना के रखें, अगर ये ना सोचें कि ये मेरे घर की महिला नहीं है, किसी महिला को टिप्पणी की है तो मुझे क्या लेना देना, तो मुझे लगता है कि ये हालात ठीक हो जाएंगे।
हम्म। लोग हम पर हावी ना हो ऐसे लोग। हम्म। जी। रजनी जी खुद ही अपने ही लोग उठकर महिलाओं को हमारे वीडियोस में देख ली कई बार, ये हम नहीं कहे काम आम महिला हो या कोई महिला इंटरव्यू दे रही है, इंटरव्यू कर रही है, उन पर भी हमारे जम्मू के लोग काफ़ी सारे कटाक्ष करते हैं, काफ़ी अभद्र भाषा का प्रयोग भी करते हैं। पर कहीं ना कहीं आपने बिल्कुल ठीक कहा, क्योंकि सच है पर है कड़वा है, यही चीज़ें हम लोगों को पीछे लेकर जा रही हैं।
बिल्कुल
ऐसा कश्मीर में कर कर देखिए ना, किसी भी महिला को आप कर कर देखिए, कर कर देखिए पर
करिए ना। देखिए, हिंदू फिल्में बनती हैं तो वो हिंदुओं के अगेंस्ट बनती हैं।
हाँ बिल्कुल।
अगर आप किसी ऐसे धर्म के लेके बनाएंगे तो वो बवाल मचा देंगे।
हम्म।
तो हम चीज़ हर चीज़ एक्सेप्ट कर रहे हैं, तो ये कहीं ना कहीं हमें पीछे लेके जा रहा है।
हम्म।
और जम्मू को पीछे रहने का रीज़न यही है कि हमारी आपस में भाईचारा और एकता नहीं है।
भाईचारा बिल्कुल नहीं है। तो क्या क्या किस तरह के अब हालात होने वाले हैं, किस तरह के हालात होने चाहिए ताकि जम्मू अपने हक के अधिकारों के लिए आवाज़ उठाए और जम्मू वासी एक हो जाए?
ये ज़रूर मुझे लगता है कि सबसे पहले हमें ये पार्टी का लेवल को छोड़कर आपस में महिला पुरुष का एक सम्मान जो बनता है, चाहे वो अपनी घर की महिला है या किसी बाहर की महिला है, महिला सबके लिए सम्माननीय है।
हम्म। हाँ बिल्कुल। हम्म।
अगर कश्मीर में कोई ऐसा टिप्पणी करता है तो उनको जवाब देना हमारे सभी नागरिकों का धर्म बनता है।
बिल्कुल।
और कश्मीर में लगाम कसने की ज़रूरत है, चाहे साइबर क्राइम वाले हैं, चाहे हमारे जितने भी सोशल मीडिया के देखने वाले हैं, क्योंकि हम कह रहे हैं एक तरफ कि हम सोशल मीडिया पर नज़र बना के रखे हुए हैं, कोई ऐसी देशद्रोही हरकत तो नहीं कर रहा, अगर कोई ऐसी टिप्पणी तो नहीं कर रहा, क्योंकि आप देख रहे हैं लगातार कह रहे हैं कि सोशल मीडिया पर नज़र बनाई हुई है, मगर दिखने में नहीं।
ज़रूरत है बिल्कुल। हम्म। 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 पर एक सुप्रीम कोर्ट के आदेश भी आया कि सिक्सटी सिक्स ए, ए की जो एफ आई आर वो पुलिस स्टेशन में नहीं लगेगी, यानी अगर कोई अभद्र भाषा का या आपकी कोई फोटो या कुछ और अगर वहाँ पर सोशल मीडिया पर डालते हैं उसके माध्यम से पुलिस स्टेशन में एफ आई आर नहीं लगेगी, तो फिर एफ आई आर लगेगी कहाँ?
नहीं, मैं वही बात कर रही हूँ, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को मैं
ऐसे लोगों को तो और बढ़ावा मिल गया ना जो इस तरह।
सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर की मैं उल्लंघना नहीं करती, उन्होंने क्या सोचकर इस ऑर्डर को पास किया है, मगर मैं लोगों को ये कहना चाहूँगी कि लोग तो जागरूक हों।
हम्म, हम्म, हम्म,
हर चीज़ कोर्ट के ज़रिए फैसला किया जाए तो ये भी मुमकिन नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल।
अगर कुछ गलत हो रहा है तो उसके खिलाफ आवाज़ तो उठाइए।
जी।
तो ये काम सिर्फ आ, क्या मतलब किसी देशभक्त का ही है सिर्फ? क्या आप जम्मू के लोग देशभक्त नहीं है? हम एक तरफ कहते हैं जी हम भारत के रहने वाले हैं, हम देशभक्त हैं, तो अगर देशभक्त हैं तो देशद्रोही बातें कैसे एक्सेप्ट कर लेते हैं आप लोग?
हम्म। बिल्कुल।
किसी महिला के खिलाफ वल्गर लैंग्वेज कैसे इस्तेमाल सुन लेते हैं आप लोग?
बिल्कुल। जी।
तो मुझे इस चीज़ का काफ़ी अफसोस हो रहा है कि भाई कोई भी महिला हो, बिल्कुल अभी आपने बात की पत्रकार की, तो पत्रकार के खिलाफ भी क्यों?
ये महिला कोई भी हो, कोई भी, हम यही कहना चाहे, क्योंकि अभी कुछ दिन पहले बिल्कुल कोई हाँ बिल्कुल। बिल्कुल।
वो भी एक महिला है, किसी की बेटी है, अगर वो इस प्रोफेशन में आई है, जर्नलिज्म के प्रोफेशन में सच्चाई वाला प्रोफेशन है।
हम्म। बिल्कुल।
मुझे लगता है रश्मि जी आज जर्नलिज्म को इन्होंने बहुत ही अलग सा बना दिया है, मगर महिलाएं कहीं ना कहीं जो हैं वो बड़े अच्छे तरीके से काम कर रही हैं।
बिल्कुल। हम्म।
मुझे गर्व है अपनी बहनों पर जो मीडिया लाइन में काम कर रही हैं।
बिल्कुल। जी।
तो सिर्फ इतना कहना चाहूँगी, अगर उनको डिमोरलाइज करोगे, अगर उनका सपोर्ट नहीं करोगे तो वो घर बैठ जाएंगी।
क्योंकि कि बिल्कुल आपने ठीक कहा रजनी, कई महिला इस इस सोच से भी आगे आना नहीं चाहती इस प्रोफेशन में, खास करके एक नोबल प्रोफेशन, क्योंकि कहीं ना कहीं अभी भी मेल डोमिनेटेड सोसाइटी है।
बिल्कुल। मेल पुरुष प्रधान समाज है जो महिलाओं को आगे नहीं आने दे रहा।
डर, डर समाज, बिल्कुल समाज के डर से, परिवार के डर से, या अगर मैरिड है ससुराल के डर से कि कोई क्या कहेगा, क्योंकि सोशल मीडिया एक ऐसा प्लेटफॉर्म बन गया, अगर किसी को बदनाम करना है बड़ा ही ईजी भी है, कर दो बदनाम किसी तरीके से भी।
महिलाओं के आसानी से इसी चीज़ का टारगेट, करेक्टर को टारगेट करके ही बदनामी की जाती है, या कुछ ऐसी लैंग्वेज यूज़ की जाएगी जो महिला रेस्पॉन्स नहीं कर सकेगी। तो मैं वही
पर पर आज के दौर में आ, कहते हैं टिट फॉर टैट। रजनी जी, अब आवाज, अब जवाब देना बहुत ही ज़रूरी हो गया। उन्हीं चीज़ों का जो वाकई जहाँ पर लगे आपको जवाब देना, दे दीजिए बेधड़के से, क्योंकि दोबारा दूसरी बार ऐसे कमेंट करने से या अब्यूजिव लैंग्वेज करने से पहले सौ बार सोचिए। ऐसे हम कई बार करते हैं, कई लोग इस तरह के कोई वाहियात किस्म के अगर मैसेज करते हैं, हमारे लिए नहीं किसी महिला के लिए, हम तो उसी टाइम उसका रिएक्ट कर देते हैं और जवाब भी देते हैं, क्योंकि लोग भूल जाते हैं कि जिस कोख से उन, उनकी माँ ने उनको जन्म दिया है वो महिला थी, तो दूसरी महिला के लिए ऐसी क्यों सोच अलग हो जाती है?
मैं वही कह रही हूँ कि भाई ये सोच बताता है कि हमारे संस्कार कैसे हैं।
बिल्कुल।
तो कमेंट से आप पता लगा सकते हैं कि भाई जो लड़का कमेंट कर रहा है उसकी माँ ने उसको क्या संस्कार दिए।
बिल्कुल।
ये नहीं कह सकते कि माँ ने संस्कार अच्छे नहीं दिए होंगे, मगर आपने माँ के संस्कारों पे भी सवाल खड़ा कर दिया, आपने माँ के दूध पे, आपने माँ के दूध पे भी सवाल खड़ा कर दिया, तो पैदाइश पे सवाल खड़ा कर दिया।
बिल्कुल। पैदाइश पे भी कहीं ना कहीं दूध पे, पैदाइश पे भी सवाल खड़ा कर क्योंकि बड़े ही गंदी, बिल्कुल।
आप खुद हर बार दिखा रहे हैं कि कश्मीर के लोग ही एंटी कमेंट्स कर सकते हैं, कश्मीर के लोग ही गंदे लैंग्वेज यूज कर सकते हैं।
हाँ बिल्कुल।
आप देखिए जम्मू के लोग भी कमेंट करते हैं, मैं कोई कश्मीर जम्मू नहीं कर रही, मगर सामने लिख रहे हैं कि यस वी आर पाकिस्तानीज, तो मतलब कहाँ लगाम कसी जा रही है उनके?
हम्म बिल्कुल बिल्कुल।
ओपनली वो बोल रहे हैं वी आर पाकिस्तानीज.
हम्म।
तो हमारी सरकार या हमारा सोशल मीडिया जो देख रहा है उनको बढ़ावा मिल रहा है, इनको आईडी ब्लॉक हो जानी चाहिए।
बिल्कुल ऐसे ऐसे लोगों की आईडी पर बिल्कुल ब्लॉक, बिल्कुल।
ठीक है, सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है कि FIR ना हो, मगर जो हमारे साइबर सेल वाले हैं,
पर देश विरोधी के लिए तो कोई भी किसी भी तरह का उस पर कार्रवाई की जा सकती किसी माता, बिल्कुल।
बिल्कुल सोशल मीडिया जो डील कर रहे हैं या साइबर क्राइम वाले हैं, उनको ऐसी आईडीज को ब्लॉक कर देना चाहिए ताकि वो दोबारा ऐसी हरकत ना करे और मैसेज एक पब्लिक तक पहुंचे कि भाई हम ऐसी अगर कमेंट करेंगे, मैं महिला की बात नहीं करूंगी, महिला के अलावा पुरुष के साथ भी ऐसा कमेंट करें, सबके आईडीज ब्लॉक हो जाने चाहिए जो एंटी कमेंट करें।
बिल्कुल। हम्म।
रजनी जी, जो गिलानी की मृत्यु हुई उस पर कहीं ना कहीं वो चेहरे सामने आ गए जो कहीं ना कहीं अलगाववाद को सपोर्ट तो करते थे पर सामने से कुछ कहते नहीं थे। पर इस बार जो महबूबा जी एक्सपोज हो गई हैं, जिस तरह से उन्होंने लास्ट रिचुअल्स पर भी अभी कल ही उनका सोशल मीडिया और मीडिया के माध्यम से आ रहा था कि बड़ा ही गलत किया, ऐसा नहीं होना चाहिए कि आखिरी रसूमात पर ऐसी हरकतें करना कहीं ना कहीं बेहुरमती है, यानी बेइज्जती की उनकी डेड बॉडी की। क्या ऐसा कुछ हुआ?
ऐसा तो कुछ नहीं हुआ। जो हमारे देश के हिसाब से होना चाहिए था वो सब हुआ। महबूबा की जो असल असलियत है, असली चेहरा जो है वो मुझे लगता है अभी नहीं सामने आया।
जी।
वो जब हमने सरकार तोड़ी थी उसी समय सामने आया, तो हमने तभी सरकार तोड़ी थी।
जी। जी।
उसके बाद 5 अगस्त 2019 को जब 370 खत्म हुआ, उन्होंने जो ओपनली बयानबाजी की, उसके बाद उनका एक और चेहरा सामने आया कि वो कश्मीर की भी शुभचिंतक नहीं है, वो कश्मीर को भी यूज़ कर रही है ओनली फॉर वोट बैंक।
बिल्कुल। कहीं ना कहीं वहाँ के युवाओं को भी गलत बिल्कुल जी।
युवाओं को गुमराह कर रही हैं। मैंने वही आपसे बात की कि अगर वो युवाओं की शुभचिंतक होती तो युवाओं को सही रास्ते पर ले जाती।
बिल्कुल।
तो ये दर्शाता है कि कश्मीर में जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो कहीं ना कहीं कश्मीर में शांति को बनाने नहीं देना चाहते।
जी।
वो अपनी राजनीतिक रोटियां सेकने के लिए कश्मीर की जनता को यूज कर रहे हैं।
हम्म।
और मेरा वीडियो बनाने का भी यही मकसद था, आपने देखी होगी मेरी वीडियो, मैंने उसमें कोई ऐसी उकसाने वाला कोई वीडियो नहीं बनाया।
हम्म हम्म
मैंने सिर्फ वहाँ के युवाओं को एक रिक्वेस्ट की कि मैं भी कश्मीरी पंडित लड़की हूँ, जम्मू की रहने वाली हूँ, दुख होता है कहीं ना कहीं कश्मीर के ऐसे हालात को देखकर।
हम्म। रिक्वेस्ट की, बिल्कुल।
मैं चाहती हूँ कि कश्मीर में शांति हो और मोदी जी भी उसके लिए कदम उठा रहे हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो अगर मोदी जी इतना कदम उठा रहे हैं तो कश्मीर की जनता का भी फर्ज बनता है। देखिए, अगर या तो आप पाकिस्तान के रहने वाले हैं, वहाँ का खाते हैं, वहाँ के गुण गाइए, रहते आप भारत में हैं, गुण गा रहे हैं आप पाकिस्तान के, तो हम
बिल्कुल। अन्न अन्न भी तो अपने भारत का ही खा रहे हैं ना।
भारत का अन्न खा रहे हैं तो भारत के ही गुण गाइए ना।
बिल्कुल। जी।
हर फैसिलिटी आपको चाहिए इंडिया से, सिक्योरिटी चाहिए आपको इंडिया से, तो आप गुण गाएंगे पाकिस्तान के, वो कोई कोई होगा जो एक्सेप्ट करेगा, मैं नहीं एक्सेप्ट कर सकती, ये मैं ओपनली बोल रही हूँ।
बिल्कुल। बिल्कुल। आप क्या, आप क्या रजनी जी, कोई भी देशवासी, सच्चा देशवासी इन चीज़ों को बिल्कुल एक्सेप्ट नहीं कर सकता, जिस तरह से लगातार Mehbooba Mufti अपनी बयानबाजी की माध्यम से आम जनता के लिए एक ऐसा मुद्दा बनी रहती है जो हमेशा शक के घेरे में रहती है कि आखिर उनकी मानसिकता क्या है। रजनी जी, क्या कहना चाहेंगे जिस तरह से भाजपा ने अब वहाँ पर अपना पैर जमाना शुरू कर दिया है, कश्मीर की बात करेंगे और कितने सालों के बाद पहली बार वहाँ पर तिरंगा रैली निकली है, पर कई लोगों का ये भी कहना कि गन पॉइंट पर, क्योंकि हम कमेंट्स देखते रहते हैं, पर क्या लगता है अब कश्मीर की जनता जागरूक हो चुकी है इन चेहरों को जो कि हमेशा वहाँ के युवाओं को गुमराह करते हैं, उनका मिसयूज़ करते हैं, या यूँ कहें वो ऐसे लोग जो चाहते हैं अब अमन सुकून कश्मीर में वो फिजा चले अमन सुकून की?
रश्मि जी, कश्मीर के सारे लोग इसमें इन्वॉल्व नहीं हैं। मैक्सिमम लोग चाहते हैं कि वहाँ शांति बहाली हो और भाजपा का जनाधार वहाँ बड़ा है।
बिल्कुल।
पिछले काफ़ी सालों से भाजपा ने वहाँ अपने कार्यकर्ताओं को मजबूत किया है, बूथ लेवल तक कार्यकर्ता हमारे मजबूत हुए हैं। पंचायत के चुनाव में हमारे पंच सरपंच जीत के आए हैं, बीडीसी में चेयरमैन बने हैं, डीडीसी में बने हैं। अलग अलग जो ग्रास रूट लेवल के हमारे जो सेटअप बना हुआ है उसमें हमारे भाजपा के कार्यकर्ता सामने हैं। अभी कुछ दिन पहले मैं भी कश्मीर गई थी, जो आप कह रहे हैं ना कि वहाँ गन पॉइंट पे ऐसा कुछ रैलीज की जाती है, मुझे नहीं लगता कि गन पॉइंट पे कोई जी बिल्कुल, ये मैसेजेस जो है ये र्यूमर होता है, ये रियलिटी नहीं होती, क्योंकि कश्मीर में वो ये ये पेड कुछ यूथ हैं हमारे जो इनको सर्कुलेट करते हैं सोशल मीडिया पे।
हम्म। क्योंकि जो मैसेजेस आते हैं फेसबुक पर कहा जाता बिल्कुल। हम्म। जो लोग बोलते भी जो बयानबाजियाँ भी देते बिल्कुल। हम्म।
मुझे लगता है कि इस को बंद करने का जो है वो सरकार को ही करना पड़ेगा।
हम्म।
सोशल मीडिया पे लगाम कसने की ज़रूरत अगर है वो हमारे
जी।
जो हमारे साइबर सेल वाले हैं उनको करनी पड़ेगी।
जी। जी।
और जो यूथ चाहते हैं कि कश्मीर में अमन बहाली हो, उनको हमारे साथ, मैं बीजेपी के साथ नहीं कह रही, जो देशभक्त लोग हैं उनके साथ सपोर्ट करके देश की बात करनी पड़ेगी, ये निवेदन करूंगी।
जी। देशभक्त बिल्कुल। जी। चलिए रजनी जी एक सवाल हम अब अपनी जनता का भी लेते हैं क्योंकि ये भी ज़रूरी है जनता का कभी कभी सवाल लेना चाहिए। हम यहाँ पर हैं सरफराज मलिक जी। हम कश्मीर हैं कश्मीरी हैं नॉट इंडिया. तो इंडिया कश्मीर कहाँ पे है जनाब? सरफराज जी हम आपसे जानना चाहते हैं अगर आपका परिवार अपने घर में रहते हैं चाचा ताया रहते हैं तो बताइए हम क्या कहेंगे? अगर चाचा का नाम आपके साथ जुड़ा तो हम किसका किसी साथ वाले पड़ोसी का नाम आपके चाचा के साथ जोड़ेंगे? इस पर भी सोचने की परामर्श करने की ज़रूरत है। लगता है आप अपनी मानसिकता को सही कीजिए। अगर शर्म क्यों आती है आपको? जिस देश में रहते हैं कश्मीर और जम्मू कश्मीर भी उसी देश का हिस्सा है। अटूट अंग है। शायद आपको इस चीज़ से वंचित है आपको इस, इस तरह की सोच नहीं आ रही है। ये सरफराज मलिक जी का इनके लिए क्या कहें? कहते हैं हम कश्मीरी हैं। कश्मीरी पर है तो हिंदुस्तानी जनाब।
मैं भी कश्मीरी हूँ तो मैं हिंदुस्तानी हूँ, तो ये अपने आप को पाकिस्तानी समझ रहे हैं क्या?
जी। बिल्कुल।
तो इनको एक्चुअली इनका भी कसूर नहीं है रश्मि जी, इनको पढ़ाया ही वैसा गया है, इनकी बेसिक नॉलेज ही वैसी दी गई है, इनके दिमाग में ही वही डाला गया है कि आप कश्मीरी हैं।
जी जी। जी जी। हम्म।
भाई कश्मीर कश्मीर है कहाँ?
बिल्कुल।
कश्मीर भारत का ही तो अंग है, कितनी बार आपको समझाएं?
बिल्कुल।
तो अगर आपको नहीं एक्सेप्टेड है तो जाइए ना पाकिस्तान भाई।
जी, यही चीज़ थोड़ी सी बिल्कुल।
तो हम इंडिया के रहने वाले हैं, इंडिया का खाते हैं तो इंडिया के गुण गाइए,
जहाँ आपको अच्छा लगे बिल्कुल। क्योंकि भारत ने हर एक को इस चीज़ का अधिकार दिया जैसा जो लगता रहे जहाँ जाए जा सकता है।
जब मन करे वो बोले। हाँ नहीं वो तो है, इनके पास इख्तियार है, ये जा सकते हैं।
बिल्कुल। चलिए एक और अब रेखा राजपूत हैं उन्होंने भी एक मैसेज किया है कि कुछ महिला ही महिला को सपोर्ट नहीं करती तो पुरुषों की तो बात सॉरी सो छोड़िए। तो कहीं ना कहीं ये भी सही है।
नहीं, मैं इससे सहमत हूँ कि जो रेखा जी कह रही हैं महिलाएं, क्योंकि देखिए महिलाएं ही महिलाओं को बड़ी बार टारगेट करती हैं, तो ये समझने की ज़रूरत है।
बिल्कुल।
हम पुरुषों पे भी सवाल खड़ा कर रहे हैं, पहले हम महिलाएं तो आपस में यूनिटी करें।
बिल्कुल। बिल्कुल।
आबादी का 50 परसेंट हम महिलाएं रखती हैं और अगर हम 50 परसेंट भी इकट्ठी हो जाएं तो पुरुषों को मजबूरन हमारा सपोर्ट करना ही पड़ेगा।
जी। जी। बिल्कुल।
तो ये मैं सहमत हूँ।
रजनी जी एक आखिरी सवाल बड़ा ही महत्वपूर्ण सवाल आपसे करेंगे। आप महिला आ, की महिला विंग की प्रधान भी रह चुकी हैं महिला मोर्चा की आप स्पोक्स पर्सन भी है भाजपा की। क्या महिलाओं के लिए भाजपा की तरफ से कोई ऐसी टीम का गठन किया गया कि अगर महिला को कहीं परेशानी होती है या महिला कहीं घरेलू हिंसा का शिकार होती, वर्किंग प्लेस पर मोलेस्टेशन होता है, तो वो टीम जाकर पूरी इंक्वायरी करे, इंक्वायरी करके उस महिला की मदद करे। क्या ऐसा कोई गठन तैयार हुआ? हमें नहीं लगता कि, क्योंकि साफ स्पष्ट बात जो है सामने जनता के समक्ष लाना भी हमारा कर्तव्य है, ऐसा कोई संगठन अभी तक तैयार नहीं हुआ लगता है।
रश्मि जी, मैं बता देती हूँ, पॉलिटिकल पार्टी में पर्टिकुलर किसी महिला को लेकर ऐसी टीम नहीं गठित की जाती, क्योंकि ये एक पॉलिटिकल पार्टी है, not a social organisation. इसमें एक डिसिप्लिनरी कमेटी बनती है जिसमें हेड सुनील सेठी जी हैं, चाहे उसमें महिला की समस्या हो चाहे पुरुष की समस्या हो।
तो फिर आ, आप जी, पर आपने फिर फिर आ, महिला मोर्चा बनाने का क्या फायदा?
नहीं, देखिए महिला रश्मि जी नहीं, कोई बात नहीं, मैं आपको सब सवालों का जवाब दूंगी क्योंकि मैं हमेशा सवालों का जवाब देती भी हूँ।
सिर्फ नारे लगाने के लिए? ये ये कट, ये थोड़ा कड़वा सवाल है, सिर्फ नारे लगाने के लिए क्या? जी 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 बिल्कुल बिल्कुल
मुझे लगता है कि जब मैं महिला मोर्चा की अध्यक्षा थी, मैंने ये कोशिश की थी कि मैं महिलाओं की समस्याओं को घर घर जाके ठीक करवा सकूं।
जी जी जी।
हर एक महिला मोर्चा के अपने काम करने का अपना तरीका रहता है, तो ऐसा कोई संगठनात्मक तरीका नहीं है कि हमारी महिला टीम बनाई जाए या लोगों के डोमेस्टिक इश्यूज को उसको सॉल्व किया जाए। हाँ, जो डिसिप्लिनरी कमेटी में हमारे इश्यूज आते हैं सुनील सेठी जी के पास, उसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं।
पर अभी तक काफ़ी सारे इशू हैं मैम, हमारे पास भी आते हैं, पर अभी तक कुछ दिन पहले की बात है, कोई अभद्र भाषा का, क्यों रेखा राजपूत, इन्होंने सवाल लिखा है, इन्होंने हमारे लिए लिखा हुआ है। चलिए कोई नहीं रेखा जी, thank you, आप इतना कंसर्न रखती हैं हमारे लिए कि एक दूसरे के लिए प्यार और इज्जत रखती हैं। उन्होंने कहा कि कुछ दिन पहले बीजेपी के कार्यकर्ता या IT cell के कुछ लोग थे जिन्होंने रश्मि शर्मा पर अभद्र भाषा का प्रयोग किया है और ये नाम भी उन्होंने लिखा हुआ है, प्रयोग किया था, पर बीजेपी की महिला और पुरुषों ने उस पर क्या एक्शन लिया?
बिल्कुल रश्मि जी, अगर इसमें पूरा प्रूफ पाया जाता है, मैं पहली और महिला होंगी भाजपा से जो आपका पूरा सपोर्ट करेगी, क्योंकि मैंने आपको पहले भी बोला, जो भी चाहे वो पुरुष हो चाहे महिला हो, अभद्र भाषा यूज करेगा महिला के लिए, उसको बख्शा नहीं जाना चाहिए, चाहे वो हमारी पार्टी का है चाहे वो किसी बाहर का हो, स्ट्रिक्ट एक्शन होनी चाहिए।
जी रजनी, हमने हमेशा देखा अगर किसी सुसाइड का केस होता आप उनके परिवार तक पहुंचती है, महिलाओं को कोई इश्यू होता हम आपसे भी डिस्कस करते हैं, आप उस पर बात भी करती है। पर सवाल ये होता है कि जब प्रदेश अध्यक्ष की बात पहुंचती है वो क्या एक्शन लगते हैं, मायने वो रखता है, क्योंकि बहुत बार हमने उन तक की बात रखी, हमारे पास तथ्य भी हैं। क्या आपको नहीं लगता, आप एक महिला स्पोक्स पर्सन थी, पहले मोर्चा की प्रधान भी रह चुकी, उसके नाते आपको रविंदर रैना जी के साथ इन चीज़ों पर भी बात करनी चाहिए कि अगर आपको कोई कार्यकर्ता या आपका कोई IT cell का बंदा या आपका आ, आपके साथ जुड़ा हो पार्टी के साथ कोई भी व्यक्ति महिलाओं के साथ अभद्र भाषा का प्रयोग करता है और आपके पास पूरे तथ्य भी होते हैं, आप पर उसका क्या एक्शन लेना बनता नहीं है? ये ये बड़ा सवाल है, क्योंकि कई बार ये इग्नोर किया जाता है, ये साफ स्पष्ट शब्दों में हम कह रहे हैं।
रश्मि जी, मैं बिल्कुल क्लियर कर दूं आपसे कि भाई देखिए, भाजपा का विस्तार हो चुका है बूथ लेवल तक। अब मैं ये नहीं कह सकती कि वो कार्यकर्ता हमारी पार्टी का था कि नहीं था। आजकल क्या हो गया कि भाई प्रोफाइल में भी बीजेपी को जोड़ दिया जाता है, नकली अपने आईडीज बनाई जाती हैं बीजेपी को बदनाम करने के लिए।
अगर आपने अध्यक्ष जी तक ये बात लाई है, मुझे प्रूफ के समेत आप कह रहे हैं मैंने बात की है अध्यक्ष जी के साथ, तो मेरी इस बारे में अभी बात नहीं हुई अध्यक्ष जी से।
बिल्कुल।
मैं जब जाऊंगी कार्यालय में तो मैं उनसे ज़रूर बात करूंगी।
जी।
अगर ऐसी हमारे किसी कार्यकर्ता ने कोई ऐसी गुस्ताखी की है, उसके खिलाफ बिल्कुल स्ट्रिक्ट एक्शन होना चाहिए।
क्योंकि पार्टी के सपोर्टर होना कोई गलत बात नहीं है रजनी जी। कई बार हम ऐसा करते हैं कि अपोजिशन के भी हमें इंटरव्यूज़ लेने पड़ते हैं, आपका भी लेते हैं, जो कि इस समय केंद्र में सरकार है, वो भी पार्टी, रूलिंग पार्टी का भी हम लेते हैं। पर सवाल ये आता है कि जब भी आप समर्थक बनिए पर अपनी गरिमा को मत ठेस पहुंचाइए, किसी की गरिमा को, यानी कि आप देखते हैं समर्थक बनी है, महिला इंटरव्यू ये वाला सवाल पूछ रही है, चलो ये धड़ामे से धड़ल्ले से किसी की गरिमा को ठेस पहुंचाना, पार्टी के मतलब ईमानदारी बताते हो, तो आपको थोड़ी तो शर्म होनी चाहिए, कोई भी हो, किसी भी पार्टी से वाबस्ता हो, और कम से कम कमेंट करने से पहले देखिए तो सही कि आपका, आप किस चीज़ का सबूत दे रहे हैं, अपनी पैदाइश का, अपने संस्कारों का।
नहीं, सवाल करना बिल्कुल बिल्कुल।
जी।
सवाल करना हर जर्नलिस्ट का काम बनता है और मुझे लगता है कि जो एक सच्चा इंसान होगा वो उनका जवाब भी देगा।
जी।
भागना नहीं चाहिए हमें कि भाई हम भाग जाएं किसी सवाल को लेके, क्योंकि अगर हमने कुछ गलत नहीं किया तो हम जर्नलिस्ट के सामने भागेंगे क्यों?
बिल्कुल।
तो अगर ऐसे कमेंट्स,
क्योंकि जर्नलिस्ट की बात छोड़िए, आपकी बात छोड़िए, जो आम महिलाएं वो क्या करती होंगी, कई बार तो सुसाइड तक नौबत आ जाती है, अपने परिवार से शर्मिंदगी की बातें सुनी, समाज की बातें सुनी, कई महिलाएं तो सुसाइड भी कर लेती हैं।
मैं वही बात कर रही हूँ कि ऐसे कमेंट्स से कहीं ना कहीं महिलाओं को ठेस पहुंचती है, महिलाओं के सम्मान को ठेस पहुंचती है।
ये तो आपको
और मुझे नहीं उम्मीद है कि जम्मू के भी लोग इस तरीके के अगर कमेंट कर रहे हैं, आप कह रहे हैं कि आपके लिए ऐसे कुछ अभद्र भाषा यूज की है, तो ये कहीं ना कहीं शर्म महसूस करवाती है कि जम्मू के भी लोग हमारे किस लाइन पर चल पड़े हैं। तो अगर किसी ने ऐसा कुछ किया है तो उनको सामने आकर माफ़ी मांगनी चाहिए, चाहे बहन के नाते आपसे माफ़ी मांगे, चाहे माँ के नाते आपसे माफ़ी मांगे, बिल्कुल माफ़ी मांगनी चाहिए अगर उन्होंने कुछ गलत किया।
जी, सरफराज मलिक जी का मैसेज और आया है, ये आया है उन्होंने कि गुड रिपोर्टिंग मैम, पुंछ के बारे में भी धन्यवाद सरफराज जी, लगता है आपको हमारी बात समझ आ चुकी है, क्योंकि हम बार बार यही कहते हैं हमारे जम्मू कश्मीर की जनता हमारे लिए बहुत ही मूल्यवान है। यानी कि हम ये नहीं कहते कि जम्मू और कश्मीर को अलग किया जाए, जम्मू कश्मीर हमेशा साथ थे, साथ हैं, साथ रहेंगे। ज़रूरत है हमारी जनता के सहयोग की। आज हमने बड़ी अच्छी बात, बड़ी ही काफ़ी सारी बातों पर चर्चा की, पर लास्ट में जाते जाते रजनी जी से ज़रूर कहेंगे कि हमारी जनता को क्या मैसेज देना चाहते हैं, हमारे भाइयों को, हमारे बहनों को जो इस समय हमें देख रही हैं, हमारी जनता को क्या मैसेज देना चाहेंगे?
पहले तो महिलाओं को एक मैसेज देना चाहूँगी कि महिलाएं एक दूसरे का सम्मान करें, एक दूसरे के लिए आपत्तिजनक व्यवहार ना बना कर बनाएं। पुरुषों को ये ज़रूर मैसेज देना चाहूँगी कि उनके घर में भी माएँ हैं, बहनें हैं, महिलाओं का सम्मान करें। मैं ये नहीं कहती कि भाई आप बिल्कुल ही ना कुछ बोले, अपनी बात रखें। अगर कुछ इंटरव्यू में कुछ गलत लग रहा है उस इंटरव्यू को गलत लेकर करें, मगर उसके लिए माँ बहन की गाली निकालना, उसके लिए करेक्टर के लिए उसके लांछन लगाना, इस तरीके के कमेंट्स उनके संस्कार को दर्शाता है। और यहाँ की जम्मू की, खासतौर से जम्मू की जनता को मैसेज देना चाहूँगी, कृपया करके इकट्ठे हो जाएं, कृपया करके यूनिटी बना के रखें, क्योंकि मैं भी जम्मू की ही लड़की हूँ और जम्मू कश्मीर के हित के लिए काम कर रही हूँ। राजनीति को परे रखकर मुझे लगता है कि अपने को आगे लाकर, कोई मुझे एमएलए के चुनाव अभी नहीं लड़ने, कोई इलेक्शन नहीं होने, तो मैं सिर्फ चाहती हूँ कि जम्मू कश्मीर एक रहे।
बिल्कुल। आने वाले समय में है कैसी उम्मीद?
रश्मि जी, ऐसा कुछ अभी सोचा नहीं है।
नहीं, क्योंकि कई बार ऐसा होता है ना, लोग अगर बड़े अच्छे तरीके से सवाल जवाब करते हैं, उनको जवाब भी दे, लोग कहते हैं बाकी आने वाले समय में तो इसलिए जी।
हाँ, अगर रश्मि जी बिल्कुल पार्टी डिसाइड करेगी, अगर मैं उस सक्षम होंगी, उसके लायक होंगी तो पार्टी कहेगी तो बिल्कुल करेंगे, मगर जम्मू कश्मीर एक रहे और भारत का हिस्सा बनकर रहे, यही मैसेज देना चाहूँगी।
बिल्कुल। जी। जी। धन्यवाद रजनी जी। कहते हैं देश सर्वोपरि है और आप भी कहते हो, और सबसे बड़ी बात, भारत देश जैसा कोई देश ही नहीं है और हमें गर्व है, हम हिंदुस्तानी हैं। और सबसे बड़ी बात, खुशकिस्मत लोग होते हैं वो लोग जिनकी अंतिम यात्रा तिरंगे में होती है, यानी कि भारत देश के तिरंगे में होती है। और तिरंगा हमारी आन बान शान है और उस तिरंगे की तरफ कोई भी आंख उठाकर कोशिश करेगा, आंख उठाने की, उस आंख को फोड़ दिया जाएगा, या उस देश पर उंगली उठाने की कोशिश की जाएगी तो उस उंगली को तोड़ने की हिम्मत भी रखती है हमारी फोर्सेस, हमारी आम जनता। और सबसे बड़ी बात कि मैसेज दिया रजनी जी ने, आज सारी बातों पर हमने आज परामर्श भी इनसे किया और कहीं ना कहीं एक हेल्दी डिस्कशन भी की कि महिलाओं को कटाक्ष करना, महिलाओं के साथ अभद्र भाषा का प्रयोग करना, वो भी सोशल मीडिया के माध्यम से छोड़ दीजिए, क्योंकि आप क्यों भूलते हैं, जिस घर से आप माँ शब्द माँ को बोलते हो वो भी एक औरत है, जिस बहन की कलाई पर आप राखी बांधते हैं वो भी एक महिला है, तो क्यों फ़र्क समझते हैं बाहर की अपने घर की महिलाओं में? हर धर्म यही सिखाता है महिलाओं का मान सम्मान, और हमारे देश की सभ्यता भी यही है कि औरतों का सम्मान कीजिए। तो मत भूलिए कि देश की सभ्यता को हमें नीचे नहीं बल्कि ऊपर उठाना है। वो तभी होगा जब हम एकता रखेंगे और साथ ही साथ कोई भी अगर ऐसा जिस तरह से अभद्र भाषा का प्रयोग करता है, कोशिश कीजिए अगर किसी एक महिला के लिए करता, ये मत सोचिए कि उसके लिए कर रहा है, हमें क्या, आवाज़ उठाइए उसके लिए, क्योंकि ऐसे लोगों को सबक सिखाना बहुत ही ज़रूरत है, ज़रूरी है और होना भी चाहिए। इसके लिए ऐसे कड़े कानून तो बने हैं, पर फिर भी कहीं ना कहीं ऐसे लोग बचकर निकल जाते हैं। और आम जनता, आप महिलाओं का, पुरुषों का जागरूक होना बहुत ही ज़रूरी है। और ख़ास करके जर्नलिस्ट की बात करें, जर्नलिस्ट को कोई आपत्ति नहीं, आप अपनी राय रख सकते हैं। अगर आपको कोई इंटरव्यू अच्छा नहीं लगा, अपनी राय रख सकते हैं, चाहे आम महिला हो चाहे जर्नलिस्ट हो, पर यह ज़रूर ध्यान में रखिए किसी भी महिला की गरिमा को ठेस ना पहुंचे। कहीं ना कहीं हमारी सभ्यता, हमारे संस्कार भी इन चीज़ों को दर्शाते हैं जब हम सोशल मीडिया के माध्यम से अपने कमेंट देते हैं। तो दर्शकों, अपने कमेंट ज़रूर कमेंट बॉक्स में दीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। जुड़े रहिए ऐसे हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। जय हिंद, जय भारत।